सभी लोग मिलकर बोलो, हर हर महादेव, जय श्री राम। आइए सभी लोग मिलकर एक कहानी के माध्यम से जीवन की मूल्य समझते हैं, जीवन का वैल्यू समझते हैं कि जीवन क्या है। एक बार की बात है, एक व्यक्ति को रास्ते में यमराज मिल गए। वो व्यक्ति उन्हें पहचान नहीं सका। यमराज ने पीने के लिए पानी मांगा। उस व्यक्ति ने उन्हें पानी पिलाया। पानी पीने के बाद यमराज ने बताया कि वो उसके प्राण लेने आए हैं, लेकिन चूँकि तुमने मेरी प्यास बुझाई है, इसलिए मैं तुम्हें अपनी किस, तुम्हारी किस्मत बदलने का एक मौका देता हूँ, ऐसा यमराज ने उस व्यक्ति से कहा। यह कहकर यमराज ने उसे एक डायरी देकर कहा, तुम्हारे पास पाँच मिनट का समय है, इसमें तुम जो भी लिखोगे वही होगा, लेकिन ध्यान रहे केवल पाँच मिनट ही तुम्हारे पास शेष है। उस व्यक्ति ने डायरी खोलकर देखा तो पहले पेज पर लिखा था कि उसके पड़ोसी की लॉटरी निकलने वाली है और वह करोड़पति बनने वाला है। उसने वहाँ लिख दिया कि पड़ोसी की लॉटरी ना निकले। अगले पेज पर लिखा था, उसका एक दोस्त चुनाव जीतकर मंत्री बनने वाला है। उसने लिख दिया कि वह भी चुनाव हार जाए। इसी तरह वह पेज पलटता रहा और अंत में उसे अपना पेज दिखाई दिया। जैसे ही उसने कुछ लिखने के लिए अपना पेन उठाया, यमराज ने उसके हाथों से डायरी ले ली और कहा, बस तुम्हारा पाँच मिनट का समय पूरा हुआ, अब कुछ नहीं हो सकता। तुमने अपना पूरा समय दूसरों का बुरा करने में निकाल दिया और अपना जीवन खतरे में डाल दिया, अतः तुम्हारा अंत अब निश्चित है। यह सुनकर वह व्यक्ति बहुत पछताया, लेकिन सुनहरा समय निकल चुका था। यदि ईश्वर ने आपको कोई शक्ति प्रदान की है तो कभी किसी का बुरा न सोचो, जैसा कि वह व्यक्ति ने सोचा और अपना जीवन गंवा बैठा। दूसरों का भला करने वाला ही सदा सुखी रहता है और ईश्वर की कृपा सदा उस पर बनी रहती है। प्रण ले लें कि आज से हम किसी का बुरा नहीं करेंगे। विचार करके एक बार जरूर देखें, अपने जीवन में अमल करें। प्रतिदिन आप अपने घर में झाड़ू लगाते हैं क्योंकि धूल मिट्टी रोज आती रहती है। रोज सफाई करते हैं कि फिर भी धूल मिट्टी आती है। तो जैसे घर की शुद्धि करना प्रतिदिन आवश्यक है, ठीक उसी प्रकार ऐसे ही शरीर की शुद्धि, मन की शुद्धि, जीवन की शुद्धि, धन की शुद्धि करना भी बहुत आवश्यक है।
इससे व्यक्ति का जीवन पवित्र बना रहता है। व्यक्ति चिंता, तनाव, घृणा, ईर्ष्या, देश, अभिमान आदि दोषों से बचा रहता है और उसके जीवन में आनंद, उत्साह, निर्भयता, सेवा, परोपकार, दान, दया आदि का गुण स्वतः उत्पन्न होने लगते हैं। ऐसी कृपा भगवान भोलेनाथ की आने लगती है। आप सभी लोग यह कहानी के माध्यम से समझ गए होंगे कि हमारा जीवन कितना मूल्यवान है और हमें क्या करना चाहिए। उम्मीद करता हूँ यह कहानी आपको अच्छी लगी होगी और यदि अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको ऐसी ही अच्छी अच्छी मोरल वैल्यू कहानी सुनने को, देखने को मिलता रहेगा। दूसरे वीडियो मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।